कि जैसे आप, आप आपके घर में हर एक के घर में घड़ी तो रहती होगी, वॉल क्लॉक जिसको बोलते हैं।
राइट।
आप सुबह में जब उठते हो तो आप एक काम करो, वो घड़ी से 20 फुट दूर बैठ जाओ, फिर अपनी आंख, एक आंख ऐसे बंद करके देखो कि उसके जो प-, पूरे 12 के 12 डिजिट हैं वो सही दिख रहा है ना, मतलब it should not be deviated, वो टेढ़ा भी नहीं देखना चाहिए, जैसे है वैसे ही आपको देखना चाहिए। यूजुअली क्या होता है कि एक मिनट में आपका 18 से 20 बार आई ब्लिंक करता है। कौ-, स्क्रीन के सामने बैठे हैं तो क्या होता है कि हमारा कंसंट्रेशन फोकस ज़्यादा रहता है, तो वो जो नंबर ऑफ ब्लिंक्स है वो कम हो जाता है। और ब्लिंकिंग का इफेक्ट क्या होता है कि जो हमारे आ-, जो बॉडी जो टी-, टीयर फिल्म बना रही है, जिसको हम आंसू बोलते हैं, वो जब ब्लिंक करता है तो it is just like a whipping. तो आपका पूरा जो टीयर फिल्म यहाँ पे बना है उसको ऐसे पूरे आईज पे स्प्रेड कर देगी, तो it is just like a lubricating effect. लेकिन उसको इजी करने के लिए हमने एक 20-20-20 फॉर्मूला रखा हुआ है। It is also a good rhythm to remember that, आराम से हम याद रख सकते हैं। तो जैसे आप स्क्रीन के सामने बैठे हो तो आप क्या करो, हर 20 मिनट पे अपना जो है वो लैपटॉप बंद कर दीजिए, फिर 20 फीट दूर तक 20 सेकंड तक देखते रहिए। 20 20 20।
Eye health को रिलेटेड इतने सारे लोगों को सवाल होते हैं, या कुछ लोगों को स्क्रीन टाइम की वजह से टेंशन होता है कि मेरी आंखों में कुछ प्रॉब्लम आ जाएगा, क्या करें उसके लिए। और आपके आई रिलेटेड अगर कुछ भी सवाल है ना, बस उसके ही जवाब इस पूरे पॉडकास्ट में आपको मिलने वाले हैं, और वो भी मैं नहीं देने वाली हूँ, एक क्वालिफाइड डॉक्टर, एक ऐसे इंसान जिनको 25 साल से भी ज़्यादा का अनुभव है गवर्नमेंट में as a senior ophthalmic surgeon. वो एक ऐसे इंसान है कि जो अभी तक 25,000 से भी ज़्यादा कैटरेक्ट सर्जरीज कर चुके हैं और 3,50,000 से भी ज़्यादा लोगों को उनकी हाई eye health को इम्प्रूव करने में हेल्प कर चुके हैं। सो that means एक ऐसे इंसान से हम सीखने वाले हैं कि जो आपकी आई रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है या ओवरऑल eye health को इम्प्रूव करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम जानेंगे। I am really happy to welcome doctor Utpal Jani sir. Thank you so much आप आए उसके लिए।
Thank you so much Shivangi बहन, आ, यहाँ पे मेरे को इनवाइट करने के लिए और एक म-, मौका देने के लिए लोगों तक पहुँचने के लिए, क्योंकि लोगों में जो आई रिलेटेड health केयर के लिए जो ज़रूरी है जानना वो आवश्यक है। अभी इस एज में जब कंप्यूटर एज चल रहा है तो उसके रिलेटेड भी काफ़ी इश्यूज लोगों को हो रहे हैं, तो this is the best medium to reach, uh, सबके साथ शेयर करने के लिए। Thank you so much for inviting me.
Thank you so much. So हम आज से शुरू कर रहे हैं डॉक्टर स्पेशल पॉडकास्ट, जहां पर आपको अलग-अलग किस्म के अगर कोई भी सवाल है तो एक क्वालिफाइड एक्सपर्ट डॉक्टर से आपको जानने को मिलेगा। सो डॉक्टर स्पेशल सीरीज लेकर मैं आ चुकी हूँ holistic health with shivangi desai में।
सो सर, अभी कंजक्टिवाइटिस में आप काफ़ी बिजी चल रहे हैं और इसलिए I am really grateful आपने समय निकाल कर आप आए हैं यहाँ पर। बट कंजक्टिवाइटिस को लेकर बहुत सारे लोगों को सवाल होता है, आई ड्रॉप तो डालना ही पड़ेगा, या ये एग्जैक्टली क्यों होता है, इंडिया में इतना बड़ा एपिडेमिक क्यों आया है?
जी, ये हर साल होता है, लेकिन इस साल उसकी इंटेंसिटी कुछ ज़्यादा है। जैसे आ, समर ख़त्म होने के बाद मानसून शुरू होता है तो वो ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है। तो ह्यूमिडिटी के कारण हिसाब से क्या होता है कि वायरस का जो रेप्लिकेशन रहता है, वायरस के हिसाब से जो संक्रमण होता है वो बहुत ज़्यादा होने लगता है। तो वायरस हम एक आदमी से दूसरे आदमी, दूसरे से तीसरे में बहुत जल्दी फैल जाता है। तो ये वजह है कि उसकी वजह से काफ़ी लोग इन्वॉल्व हुए हैं। पिछले एक महीने से ये संक्रमण शुरू हुआ है, रोज़ पंद्रह बीस हज़ार केस हमारे सामने आ रहे हैं, लेकिन इससे घबराने की चिंता की ज़रूरत नहीं है। उसमें एक अभी लोगों के दिमाग में ऐसा बैठ गया है कि भाई इन्फेक्शन हुआ है तो हमको एंटीबायोटिक आई ड्रॉप डालना ही डालना है, तो उसकी वजह से वो लोग घबरा रहे हैं क्योंकि मार्केट में एंटीबायोटिक ड्रॉप्स अवेलेबल भी नहीं होते हैं। आप दो या पांच दुकान जाते हो तो एक दुकान पे आपको मिलता है, तो फिर उसके आपको दो टू टू टाइम्स थ्री टाइम्स आपको रेट भी देना पड़ता है। तो मैं ये खास कहना चाहता हूँ कि ये प्योर वायरल इन्फेक्शन है, उसमें कोई एंटीबायोटिक का रोल है ही नहीं। एंटीबायोटिक का रोल कब आता है कि जब आपको उसमें सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के शुरुआत होते हैं। तो मैं हर एक को यही सलाह दूंगा, अगर आपको आँख लाल हो रही है, आँख में से पानी गिर रहा है, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक सेल्फ लिमिटिंग डिसीज़ है, पाँच दिन में ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर एक तो आपको ज़रूरी है कि सबसे पहले आप आपके आसपास के जो आई डॉक्टर है उनको एक बार कंसल्ट कर लीजिए, क्योंकि वो एक मशीन में देख के जांच कर लेंगे कि भी आपका जो कीकी रहता है उसमें इन्फेक्शन डेवलप नहीं हो रहा है ना, उसमें सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन डेवलप नहीं हो रहा है ना, then you have to start the antibiotic drops. So मेरे को हर एक को यही अपील है, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप पाँच दिन सात दिन में ख़त्म हो जाता है।
Very nice,
वो आई ड्रॉप के पीछे भागिए मत, आई ड्रॉप की बिल्कुल ज़रूरत है नहीं उसमें। हाँ, अगर आपको थोड़ा रेडनेस है, ईचिंग है, तो आप लुब्रिकेंट ड्रॉप्स डाल सकते हैं, जिसको हम नेचुरल टीयर्स के हिसाब से बोलते हैं, तो वो ड्रॉप्स आप डालो, एंटीबायोटिक ड्रॉप्स की ज़रूरत नहीं होती है।
perfect perfect. Doctor Jani, मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, लोग डर जाते हैं और एज अ डॉक्टर जब आप उनका डर दूर करते हैं तो उनको और ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलता है, आधा काम उसी में हो जाता है।
जी। जी जी।
ग्रेट। सो यहाँ पर जो भी लोग सुन रहे हैं उनको कैसे पता चलेगा कि उनकी eye health अच्छी है? टॉप साइंस कौन से हैं अच्छी health के?
जैसे अच्छी अपना पूरा शरीर अच्छा है तो आप फिट रहते हो, एनर्जेटिक रहते हो, पूरे दिन काम कर सकते हो, आपका फोकस भी रहता है। वैसे सेम आई का है, eye is also a part of your body. तो जैसे आई का, हेल्दी आई का क्या साइंस रहता है, तो जैसे आपको दूर का नज़दीक का दोनों का अच्छा दिखता है, आपका दोनों आई का अलाइनमेंट अच्छा है, आपको बाइनोकुलर परसेप्शन है, जैसे थ्री, जिसको हम बोलते हैं थ्री डी इमेज, कि जैसे आप एक एग्जांपल देता हूँ कि जैसे आपके आगे कार जा रही है तो आपका और कार के बीच में कितना डिस्टेंस है, अगर वो आप जज कर पाते हो तो आप समझ लो कि आपका बाइनोकुलर विजन परफेक्ट है। तो अगर उसमें आप मिस हो जाते हो कि आप समझते हो कि गाड़ी सौ मीटर दूर है और वो एक्चुअली पचास मीटर दूर जा रही है, तो अगर ये आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो then you to consult your doctor.
Okay
So this is good. और आपका जो पीछे का रेटिना है, पीछे का अपने का जो नस है, अगर वो आपका फो, फोकस बराबर है तो आप समझ लो आपका आई एकदम परफेक्ट health में है।
ओके ओके इंटरेस्टिंग. सो बहुत ही सिंपल सी चीज़ें हैं जिससे उनको पता चल सकता है।
जी।
ऐसी कोई एक्सरसाइज है जिससे पता चले कि ये अगर हो रहा है तो मतलब आपकी आंखें सही है, और अगर ये नहीं हो रहा है तो दैट मीन्स पुअर health है?
यस। जी, मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ कि जैसे आप, आप आपके घर में, हर एक के घर में घड़ी तो रहती होगी, वॉल क्लॉक जिसको बोलते हैं।
Right.
आप सुबह में जब उठते हो तो आप एक काम करो, वो घड़ी से 20 फुट दूर बैठ जाओ, फिर अपनी आंख, एक आंख ऐसे बंद करके देखो कि उसके जो पूरे बारह के बारह डिजिट हैं वो सही दिख रहा है ना, मतलब it should not be deviated, वो टेढ़ा भी नहीं देखना चाहिए, जैसे है वैसे ही आपको देखना चाहिए। फिर दूसरे आंख बंद करके देखिए कि वो सही है ना। तो this is the basic to test your eyes हर एक के लिए।
Okay
और ये सिंपल है, हर एक के घर में घड़ी रहती है, आप आराम से 20 फुट दूर बैठ जाओ, एक आंख बंद कर के देख लो, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो इमीडिएटली आई डॉक्टर के पास चले जाइए।
ओके सो लेट्स से मुझे करना है, मैं एक हाथ एक आंख को बंद करके बारह डिजिट को वन बाय वन देख, one by one बारह डिजिट को, ओके।
जी। जी। Yes, one by one, हाँ
और मुझे फिर दूसरी आंख को भी बंद करके चेक करना है, दोनों आंख।
बिल्कुल। और अगर वो 12 डिजिट में से एक भी डिजिट आपको डेविएटेड लगता है, टेढ़ा दिखता है, तो इमीडिएटली आप कंसर्न करिए। और ये टेस्ट स्पेशली जो 40 प्लस लोग हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि जैसे जैसे अपनी एज बढ़ती है तो एज की वजह से पीछे जो अपना मैक्यूला रहता है, मैक्यूला क्या रहता है कि अपने आँख का जो पॉइंट है जहाँ पे रोशनी गिरती है और वहाँ से आप देख सकते हो। तो अगर आपका मैक्यूला ख़राब है तो आपका दिखना बंद हो जाएगा। तो जब ये मैक्यूलर टेस्ट जिसको हम बोलते हैं उसके लिए ये टेस्ट रहता है।
वेरी नाइस, वेरी नाइस. और आपने बताया कि नॉर्मली फोर्टी प्लस लोगों को ज़रूरत रहता है, बट ये एक कॉमन मिसकंसेप्शन है, लोगों को लगता है कि मुझे तो सही दिखता है, मुझे कोई टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी, जी।
तो क्या eye test, eye checkup regularly करना ज़रूरी है? और अगर येस तो कौन सी उम्र से शुरू करना चाहिए और कब करना चाहिए?
ये बहुत ही अच्छा आपने सवाल किया है, क्योंकि ये काफ़ी मिसकंसेप्शन है। लोग यही समझते हैं मेरे को आँख में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे क्या चश्मे का नंबर भी मतलब पिछले पाँच छः साल से स्टेडी है, तो I don't need to go to doctor. ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको जैसे जब हमारा बर्थ होता है वही दिन से आई चेकअप करना शुरू, इट इज़ ए कंपलसरी, क्योंकि एट बर्थ जैसे अपना जन्म हुआ, जिस दिन हमारा बर्थ होता है, we should first contact to eye doctor कि आके एक बार आँख देख लो आप, क्योंकि वहाँ पे जब अगर कोई जन्मजात आँख में खोड़ है तो वो सामने आ जाएगी। और स्पेशली जो बच्चे प्रीमेच्योर हुए हैं और भी कम लो वेट बेबीज़ है कि जिसका वजन जन्म के टाइम पे 2000 ग्राम से कम है, 2 केजी से कम है, उनको तो 100% ये टेस्ट करवाना चाहिए, क्योंकि उसमें रहता है रेटिनोपैथी ऑफ प्रीमेच्योरिटी करके एक पर्दे का डिसीज़ होता है। अगर वो टाइम पे डायग्नोज नहीं हुआ और अगर टाइम पे उसका लेज़र ट्रीटमेंट नहीं हुआ तो बच्चा पूरा ज़िंदगी ब्लाइंड होके रह जाएगा। तो ये जो आपने बताया कि कब से शुरू करना है, तो it is from the day of your birth. उसके बाद उसका एक प्रोटोकॉल रहता है, फिर आपको तीन महीने पे जब आपकी एज आती है तब करवाना है, छः महीने पे करवाना है। फिर जब तक बच्चा 20 साल का होता है, मेक it sure कि you are going to the doctor at least once a year. क्योंकि क्या होता है कि जो एक से 20 साल का जो एज है, जैसे हमारा हाइट बढ़ता है, आ, हाथ की लंबाई बढ़ती है, पैर की लंबाई बढ़ती है, वैसे ही आँख की लंबाई भी बढ़ती है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि कभी-कभी उसको नंबर का जो प्रोग्रेस रहता है, जिसको हम मायोपिया कहते हैं, तो मायोपिया का नंबर बढ़ता रहता है। तो अगर हम वो नहीं करेंगे टेस्ट, अगर हम दिखाने नहीं जाएंगे, तो कभी-कभी क्या होता है कि मायोपिया में अगर आप चश्मा नहीं दोगे बच्चे को, तो फिर वो उसकी आँख लेज़ी हो जाएगी। जैसे मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ, अगर एक एक बंदे को आपने एक रूम में बंद कर दिया और उसको आप सुबह शाम खिला रहे हो, उससे कुछ काम नहीं करवा रहे हो, तो क्या होगा कि अगर छः महीने के बाद आप उसको बोलोगे कि नहीं अभी तो उठ के ये काम कर, तो वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो लेज़ी हो गया है। सिमिलरली हमारा आँख का काम क्या है, देखने का है। अगर आप उसको चश्मा नहीं दोगे तो वो आँख देखने का बंद कर देगी, तो उसको हम एम्ब्लायोपिया बोलते हैं। तो it is must कि जो मायोपिया है, जिस बच्चे को चश्मे का नंबर है, उसको साल में एक बार डॉक्टर के पास ले जाना है 20 साल की उम्र तक। तो ये एक प्रोटोकॉल है। फिर एक आता है 20 से 40 साल का तब फेज आता है लाइफ में।
राइट, मैं यहाँ पर आपको सर रोक रही हूँ, बट 20 साल तक आपने बताया कि जब छोटा बच्चा होता है तो शुरुआत में चेक करवाना 3 महीने, फिर 6 महीने, और 6 महीने के बाद हर साल में एक बार 20 साल की उम्र तक चेक करवाना चाहिए, ताकि अगर कोई प्रॉब्लम, जैसे हाथ आपने बोला सब कुछ डेवलप हो रहा है, तो आंखों का भी आपको पता चले।
जी जी। एक
अब आप बात करें 20 से 40 साल।
जी, तो 20 से 40 साल में क्या होता होता है कि आपका नंबर स्टेडी हो जाता है।
जी जी।
जैसे आप एक देखोगे तो 20 या 22 साल के बाद आपकी हाइट नहीं बढ़ने वाली है, आपका ग्रोथ स्टेडी हो जाता है। तो वैसे ही आंख का ग्रोथ भी स्टेडी हो जाता है। तो ज़्यादातर ये होता है कि 20 साल में जो आपका दूर का नंबर है, जो मायोपिया का है, वो भी एक स्टेडी हो जाएगा। फिर आपको 20 से 40 साल तक आपका एक नंबर स्टेडी रहता है, लेकिन उसमें भी साल में एक बार चेकअप करवाना ज़रूरी है।
ओ।
और 40 फिर एक नेक्स्ट फेज आता है, वो 40 प्लस वाला ही जाता है। तो अभी क्या होता है, 40 साल के बाद आप लोगों को पता है, जैसे नज़दीक का देखना कम हो जाता है, जैसे हम उसको गुजराती में बेताला बोलते हैं कि जो चश्मा का नंबर आता है वो 42 ईयर्स पे आता है, इसलिए उसको बेताला बोलते हैं। तो उसमें क्या होता है कि नियर विजन का फिर आपको नंबर चश्मा लगाना पड़ेगा कि भाई चलो वो भी धीरे धीरे बढ़ेगा। फिर उम्र के साथ साथ ड्राई आई भी होने लगती है। तो ड्राई आई में ये है कि भी हमारा जो एक आंसू का लेयर बन रहा है आँख पे अपने आप जो कुदरती बन रहा है वो बनना कम हो जाता है। ये उसकी वजह से ड्राई आई भी डेवलप हो सकती है। फिर कभी कभी क्या होता है कि जो एज रिलेटेड मैक्यूलर डिजनरेशन हम जिसको बोलते हैं कि जो आँख का पीछे का जो स्पॉट है जो आँख देखने के लिए बहुत ज़रूरी है, उसमें भी डिजनरेटिव चेंजेस आते हैं।
हम्म।
वो नॉर्मल है। जैसे आप जैसे जैसे आपकी उम्र होती है तो आपको नीज में भी प्रॉब्लम आती है, आपका घुटन में का कभी कभी चलने में दिक्कत करता है। वैसे ही जो एक पीछे का अपना रेटिना है उसमें डिजनरेटिव चेंजेस देखते हैं।
ओके ओके सो साल में बीस से चालीस के बीच में भी साल में एक बार करवाना चाहिए, दो साल में एक बार करवाना है।
और जी जी दो साल में एक बार कराना है। जी।
ओके और
और फोर्टी इयर्स के बाद हर साल एक वापस। जी।
अच्छा, ओके, सो बीस से चालीस में दो साल में एक बार और चालीस के बाद वापस से साल में एक बार करवाना चाहिए।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
ओके, और अगर लेट से कोई याद नहीं रख पाता है, कोई ऐसा फॉर्मूला सर आपके पास होगा, कैसे याद रहेगा कि मुझे आई चेकअप के लिए
जी ये बहुत अच्छा है। हम लोग क्या क्या है, हम एक ट्रिक करते हैं। जैसे हमारे पेशेंट आते हैं हमारे पास तो हम उससे पूछते हैं कि भाई आपकी बर्थ डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो बताता है कि भाई चलो हमारा फिफ्टींथ अगस्त है। तो हम उसको ये बोलते हैं कि भाई तू तेरी डायरी में डाल दे फोर्टीन अगस्त। हर साल तेरे को फोर्टीन अगस्त पे आई चेकअप करने के बाद ही फिफ्टीन को केक काटनी है, वरना तू केक नहीं काटेगा। अगर तू फोर्टीन को तूने आई एग्जाम नहीं करवाया है तो तू फिफ्टीन को केक नहीं काटेगा। तो इमीडिएटली वो याद रह जाता है उसको कि फोर्टीन को मेरे को ये करना है।
करेक्ट
जैसे आप एल आई सी का प्रीमियम भरते हैं, उसका डेट फिक्स रहता है, तो वो लोग तो क्या है कि आपको नोटिस भेजते हैं, आपको मेल करते हैं कि भी आपका ये बाकी है, ड्यू है, आप प्रीमियम भरो। लेकिन आप कभी आपको सिग्नल नहीं भेजेगी कि भी अभी चेक कब करवाओ। तो you have to remember like this कि भी आपकी जैसे सालगिरह आ रही है, आपकी मैरिज एनिवर्सरी आ रही है, तो उसके अगले दिन आप हस्बैंड वाइफ दोनों चले जाओ, ऐसे कुछ भी एक डेट फिक्स कर लो। तो हम ये उनको समझाते हैं ऐसा।
करेक्ट। और ये आई चेकअप में कितना टाइम लगता है चेक करने, क्योंकि कुछ लोग उससे भी डरते हैं।
या जी बिल्कुल। उसमें ये है कि हम क्या करते हैं कि पहले उसका जनरल एग्जामिनेशन होता है, फिर हम क्योंकि रेटिना भी पीछे देखना होता है तो आगे प्यूपिल को हमको डायलेट करना पड़ता है। तो वो जो प्यूपिल हम डायलेट करते हैं वो तो डायलेट होने में आराम से 25 से 30 मिनट लगता है। तो overall time it's nearly one hour.
Okay
अगर आप वन आवर निकाल के जाओगे तो आपका पूरा आई चेकअप हो जाएगा, इंक्लूडिंग हम उसको दो भाग में बोलते हैं।
ओके
आँख की जो आगे का भाग है उसको हम एंटीरियर सेगमेंट बोलते हैं और जो पीछे वाला भाग है उसको हम पोस्टीरियर सेगमेंट बोलते हैं। तो दोनों का प्रॉपर थरो एग्जामिनेशन हो जाएगा एक घंटे में।
ओके परफेक्ट। और ये समय अभी निकालना साल में एक आध घंटा इसीलिए ज़रूरी है ताकि फ्यूचर में कोई ऐसे ज़्यादा खर्चे ना हो जाए या कॉम्प्लिकेशंस ना हो जाए, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उसमें ऐसा है कि देखो अगर आपका दो हाथ में से एक हाथ काम नहीं कर रहा है फिर भी आप लाइफ आराम से निकाल दोगे, एक पैर में कुछ कमजोरी आप निकाल दोगे, लेकिन बिना दृष्टि या बिना देखे आप कुछ भी नहीं कर सकते हो। आप पूरे डिपेंडेंट हो जाओगे किसी पे, and that is the worst feeling.
बिल्कुल। Sir, मुझे आज लोगों के बहुत एक कॉमन क्वेश्चन आते हैं कि इतना स्क्रीन टाइम बढ़ रहा है, लैपटॉप के सामने, मोबाइल के सामने लोग बहुत एक्सेसिव स्क्रीन टाइम यूज़ कर रहे हैं।
जी।
अब उसको हम अवॉइड नहीं कर सकते क्योंकि सारी चीज़ें अब डिजिटल हो चुकी है, इवन पढ़ाई डिजिटल हो चुकी है, काम भी डिजिटल, सब कुछ ऑनलाइन आ चुका है।
जी जी।
तो उसमें अपनी आंखों का ख्याल कैसे रखें?
जी बिल्कुल, अभी ये जब से मोबाइल आया है तब से पेरेंट्स की वही एक वो रहता है कि मोबाइल ने पूरा मतलब वो बिगाड़ के रख दिया है बच्चे को। उसका फिर वो ये रहता है कि पूरे दिन हम स्क्रीन के सामने रहते हैं, जैसे मोबाइल है, फिर हम जब बीस साल इक्कीस साल में आते हैं तो फिर अपना लैपटॉप वर्क शुरू हो जाता है, कंप्यूटर वर्क शुरू हो जाता है। And in this competitive era you have to be in touch with the what is research is going on. तो आपका पूरा दिन समझो जब से आप सुबह में उठते हो तो रात को सोते टाइम स्क्रीन आपके साथ ही रहता है।
हम्म।
तो स्क्रीन स्क्रीन यूजुअली क्या होता है कि बेसिक उसमें से एक ब्लू रेज एमिट होता है। ब्लू रेज आँख को डैमेज कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि उसकी इंटेंसिटी इतनी नहीं होती है। पर्टिकुलरली आज के जो नए रिसेंट जो स्क्रीन्स बन रहे हैं, क्योंकि come manufacturers also come to know about this, तो मैन्युफैक्चरर भी हाई हाई रिजोल्यूशन स्क्रीन बना रहे हैं, वो एंटी ग्लेयर मैट डाल रहे हैं। तो जो ब्लू रेड ब्लू रेज जो एमिट होते हैं, जो आईज को डैमेज करते हैं, वो अब उनकी इंटेंसिटी काफ़ी कम हो गई है। लेकिन फिर भी क्या होता है, जब हम स्क्रीन के सामने देखते हैं ना, तो ये अपना जो ब्लिंकिंग है, वो नंबर ऑफ जो ब्लिंक्स होता है, यूजुअली क्या होता है कि एक मिनट में आपका 18 से 20 बार आई ब्लिंक करता है।
अच्छा, एक मिनट में अठारह से बीस आइडियली करता है।
हाँ, एक यस करता है।
ओके।
अभी जब हम स्क्रीन के सामने बैठे हैं तो क्या होता है कि हमारा कंसंट्रेशन फोकस ज़्यादा रहता है, तो वो जो नंबर ऑफ ब्लिंक्स है वो कम हो जाता है। और ब्लिंकिंग का इफेक्ट क्या होता है कि जो हमारे जो बॉडी जो टीयर फिल्म बना रही है, जिसको हम आंसू बोलते हैं, वो जब ब्लिंक करता है तो it is just like a whipping. तो आपका पूरा जो टीयर फिल्म यहाँ पे बना है उसको ऐसे पूरे आईज पे स्प्रेड कर देगी। तो it is just like a lubricating effect. With every blink tear film spreads like this. So आपका लुब्रिकेशन प्रॉपर रहता है। लेकिन अगर आपका ब्लिंक कम हो गया तो जो टीयर फिल्म यहाँ पे बनी है वो उस पर स्प्रेड ही नहीं होगी अक्रॉस द आई, तो वहाँ पे फिर ड्राई आई का प्रॉब्लम रहता है और उसको हम कंप्यूटर विजन सिंड्रोम बोलते हैं।
अच्छा।
आज के सबको हो रहा है, आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट जो कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं उसमें से ninety percent are suffering from computer vision syndrome और they are not knowing also.
ओ
और उसके बहुत simple, how can you know that कि हम हाँ
हाँ, एग्जैक्टली वही मेरा सवाल था। बट मुझे पहले तो बहुत अच्छा लगा सर कि ब्लिंक जब आप करते हैं तो वो एक नेचुरल डिज़ाइन बनाया है भगवान ने ताकि लुब्रिकेशन बना रहे, तो that is important.
जी यस एग्जैक्टली
और स्क्रीन टाइम का यूज़ करते हैं तो वो लुब्रिकेशन नहीं रहता, जिसकी वजह से ब्लिंकिंग नहीं रहता, जिसकी वजह से ड्राई आई।
ड्राई हाँ जी
अब आप बता रहे हैं कैसे पता चले कि आपको computer vision syndrome।
computer vision syndrome, उसको सीवीएस बोलते हैं शॉर्ट।
जी।
वो बेसिकली क्या रहता है कि आपको आई इरिटेशन शुरू हो जाता है, ईचिंग शुरू हो जाता है, फिर टायर्ड आई हो जाता है। जैसे आप दो तीन घंटे काम करते हो तो आपको लगता है कि यार अभी मैं लैपटॉप को उठा के फेंक देता हूँ, मेरे को काम नहीं करना है, फिर वो मेंटल इरिटेशन में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये सब जो साइंस हैं that is typical signs of the dry eye, mainly itching. और कभी कभी क्या होता है कि बॉडी को सिग्नल जाता है कि भाई वहाँ पे ड्राइनेस हो रही है, तो बॉडी अपने आप क्या करता है कि एक्सेसिव लैक्रिमेशन शुरू कर देता है, ज़्यादा पानी बनाना शुरू कर देता है। Body is a fantastic organ, जो उसका जो मगज में जो कंट्रोल्स दिए हुए हैं, मतलब इट इज़ रियली सुपर. जब उसको लगता है कि भाई वहाँ पे ड्राइनेस शुरू हो रही है तो बॉडी सिग्नल्स भेजती है वहाँ पे एक्सेसिव लैक्रिमेशन थी। तो फिर क्या होता है, आँख में लैक्रिमेशन मतलब अब ज़्यादा से ज़्यादा आंसू बनाता है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी बनाता है, क्योंकि बॉडी को ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे ड्राई आई हो रही है, लेकिन वो ड्राई आई का रीज़न है ब्लिंकिंग कम हो रहा है।
एक्सेसिव? अच्छा।
तो उसमें क्या होता है, फिर ज़्यादा पानी बनना शुरू हो जाता है, तो फिर वो पानी बाहर आने लगता है, तो हमको ऐसा लगेगा कि पूरे दिन आँख में से पानी आ रहा है, पानी आ रहा है, I want to I have to weep all this things. फिर वो जब हम हमारे पास दर्दी आता है, हम उसको बोलते हैं तेरी आँख सूख रही है, तो फिर वो हंसने लगता है कि डॉक्टर साहब मेरे आँख में से पानी बहुत ज़्यादा गिर रहा है पहले से और आप बोल रहे हो मेरी आँख सूख रही है, हाउ इट इज़ पॉसिबल? लेकिन उसका रीज़न वही है कि आपकी आँख सूख रही है तो बॉडी ज़्यादा पानी बना रही है, तो उसकी वजह से लैक्रिमेशन बहुत हो रहा है।
ओके, तो अगर किसी को ज़्यादा पानी आ रहा है दैट मीन्स कि ये जो कंप्यूटर विजन सिंड्रोम है वो एक है।
तो जी सिंड्रोम है जी, एक है। अगर आपका ज़्यादा स्क्रीन टाइम है तो there are so many reasons of this watering from the eye, लेकिन पर्टिकुलरली अगर आप ज़्यादा स्क्रीन टाइम है, जैसे आप ऑलमोस्ट 18 आवर्स 16 आवर्स आप स्क्रीन के सामने स्पेंड करते हो, तो 100% आपको ये है कि फिर देन आपको ये ड्राई आई का शॉर्ट आउट करना चाहिए।
राइट। अच्छा। अच्छा, ऐसा कोई लिमिट है कि आप स्क्रीन टाइम पूरे दिन में इतना ही कीजिए तो आपकी आई डैमेज बहुत ज़्यादा नहीं होगी?
जी। देखिए अभी ये हम आज के मैंने जैसे बोला कि आपका पूरा you are dependent on the screen, मतलब आपका जो ऑफिस वर्क है या सोशल कनेक्शंस है वो थ्रू स्क्रीन हो रहा है, तो it is difficult to limit our screen time. लेकिन उसको ईजी करने के लिए हमने एक ट्वेंटी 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 फॉर्मूला रखा हुआ है। It is also a good rhythm to remember that, आराम से हम याद रख सकते हैं। तो जैसे आप स्क्रीन के सामने बैठे हो तो आप क्या करो, हर 20 मिनट पे अपना जो है वो लैपटॉप बंद कर दीजिए, फिर 20 फीट दूर तक 20 सेकंड तक देखते रहिए। 20 20 20 मतलब 20 हर 20 मिनट के बाद लैपटॉप बंद कर दीजिए, फिर 20 फीट दूर तक 20 सेकंड तक देखते रहिए। तो उसमें क्या होगा कि जो आपका जो ब्लिंकिंग कम हुआ है, वो जो रिदम डिस्टर्ब हुई है, वो अगेन नॉर्मल हो जाएगी।
परफेक्ट,
Then your tear film will spread over the eyes, और वो जो ड्राई आई है वो आप अवॉइड कर सकते हो।
वेरी नाइस, ये बहुत ही सिंपल आइडिया है।
तो बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल।
अगर आप मतलब चाहे 18 घंटे काम कर लो, 15 घंटा काम कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेक दिस रूल 20 20 20।
इससे होगा क्या? क्यों लोग करना, क्यों ट्वेंटी फीट दूर देख?
उसमें क्या होगा कि जैसे आप 20 फुट दूर देखेंगे 20 सेकंड के लिए, तो जो आपका जो ब्लिंकिंग मैनेजर जैसे पहले बताया कि भी एक घंटे में अरे एक मिनट में 18 से 20 टाइम पे आपका ब्लिंकिंग होता है, तो आप ये कर सकते हो कि वो जो आपका ब्लिंकिंग जो फोकस आप स्क्रीन पे कर रहे थे उसकी वजह से थोड़ा कम हो गया था, तो again it will come to the normal rhythm. दूसरा ये होगा कि जो स्क्रीन की वजह से, जो कॉन्ट्रास्ट की वजह से जो आपका आई का जो ड्राइनेस हुआ था वो भी टीयर फिल्म स्मूथ कर देगा, तो I will get some rest, आपको आराम मिल जाएगा। आप कुछ भी काम करिए, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आप आंखें बंद करके बैठ जाइए, लेकिन लैपटॉप बंद कर दीजिए, तो जहाँ बैठे वहाँ से उठकर आप कहीं पे चक्कर लगा दीजिए ऑफिस में, या किसी और से पाँच मिनट बात कर लीजिए।
परफेक्ट।
लैपटॉप स्क्रीन से आप अपना फेस अलग कर दीजिए।
राइट सर, आप बता रहे हैं ना तो मैं अभी थोड़ा ज़्यादा ब्लिंक कर रही हूँ।
<laughs> लोगों को वो भी एक हैबिट होती है, that calls very negative habit, मतलब वो आ, आ, ऐसा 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 ब्लिंक कर रहे थे।
जो कॉन्टैक्ट लेंसेज पहनते हैं उनको तो नेचुरली।
हाँ, उनको ये क्या होता है कि contact lens sometimes cause the foreign body sensation, तो उसकी वजह से उन लोगों को फिर वो हैबिट हो जाती है। फिर जब कॉन्टैक्ट लेंस नहीं पहनते हैं फिर भी वो लोग ऐसा ऐसे करते रहते हैं।
अच्छा, फॉरेन बॉडी सेंसेशन, ये मुझे अच्छा लगा, ये मुझे पता नहीं था।
जी, क्योंकि contact lens basically is foreign body. जैसे हम कुछ भी चीज़ आंख में डालते हैं, एक छोटा सा कचरा भी चला जाता है तो बहुत ज़्यादा अपने को इरिटेशन हो जाता है।
करेक्ट करेक्ट, तो ऐसे
तो कॉन्टैक्ट लेंस तो बहुत बड़ी चीज़ है, तो अगर वो डालेंगे तो एक शुरुआत में after once you adjust with the contact lens वो बंद हो जाएगा, लेकिन जब शुरुआत का फेज होता है, आपका फिटिंग प्रॉपर नहीं होता है, तो ये सब होता रहता है।
ठीक है, मैं कॉन्टैक्ट लेंसेज के ऊपर भी कुछ आपको सवाल पूछूंगी, बट अभी के लिए आपने जो ट्वेंटी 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 रूल बताया उसमें आपने एक तो कहा कि ब्लिंकिंग, लुब्रिकेशन, बट क्या ऐसा कुछ होता है, मैंने सुना हुआ है कि आप है ना जब मोबाइल में देखते हो स्क्रीन में तो बहुत करीब है, तो आपका करीब का विजन यूज हो रहा है, पर जो दूर का विजन है वो यूज बहुत कम हो रहा है आज, तो इसीलिए भी ट्वेंटी फीट देखना चाहिए, जब जब मौका मिले तब दूर का भी आपको देखना, क्या ये सही है या डज it make sense?
जी। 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 आ, नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आ, देखो आप ऐसा है कि आ, एक सिंपल सी चीज़ है कि जैसे आप आईज जो है वो नेचुरली अपना काम करती रहती है, चाहे आप बहुत नज़दीक का काम करो तो उसका मतलब ये नहीं है कि आपका दूर का विज़न कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, या तो आप दूर का ही काम कर रहे हो, नियर विज़न काम नहीं कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि आपका नज़दीक का विज़न कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। आई अपने हिसाब से पूरा बैलेंस करके चलती है। प्रॉब्लम कब आता है कि जब आपका आई का जो नॉर्मल रूटीन मैकेनिज्म है, जैसे ब्लिंकिंग है, एकोमोडेशन है, कन्वर्जेंस है, जिसको हम ये सब उसका नॉर्मल मैकेनिज्म है। Eye is just like a camera. जैसे मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, जब आप कैमरा से कोई भी फोटो ले रहे हो, अभी आप मोबाइल में भी आपको आ, होगा कि जैसे कोई डिस्टेंस फोकस है वो फोकस नहीं हो रहा है बराबर, तो अभी क्या सिस्टम आई है ऑटो जूमिंग जिसको बोलते हैं, तो वो का कैमरा अपने आप ऑटो जूम करके उसको फोकस कर लेगा। वैसे सेम आई का मैकेनिज्म है, आई में भी अंदर सिलियरी मसल्स और ये मसल्स दिए हुए हैं, तो वो क्या करता है अपने आप उसको कन्वर्स एकोमोडेट करके फोकस कर देता है।
तो ये आई का प्रॉपर रूटीन मैकेनिज्म है। अगर इसमें कोई वजह से आपकी मतलब वर्किंग पैटर्न से या लाइफ पैटर्न से उसमें अगर आप कहीं इंटरप्ट कर रहे हो तो then it will create some problem. जैसे अगर आप पूरे दिन नज़दीक का काम कर रहे हो, दूर का कर लेते हो, तो उस I will feel relax. Eye के जो मसल है, जो आप नियर का जब काम करते हो तो एकोमोडेशन भी अंडर रोल में आ जाता है। तो जब आप दूर का देखते हो तो एकोमोडेशन रिलैक्स हो जाता है, तो I will be at rest, उसको आराम मिल जाएगा, उसको भी अच्छा लगेगा कि चलो मेरे को आराम मिला।
ओके।
जैसे हम बहुत चलते हैं बहुत चलते हैं तो फिर वो पाँव बोलते हैं कि भी अभी नहीं चला जाता, मेरे को बैठा दो, तो आप बैठ जाते हैं तो फिर पाँव को आराम मिल जाता है।
हम्म।
वैसे ही आपका है।
ओह, ये ये अच्छी बात है। सो जब आप जैसे बहुत चलते हैं और बैठते हैं, वैसे आप बहुत आंखों को चला रहे हैं जब स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं और फिर आप उसको रिलैक्स कर रहे हैं जब आप ट्वेंटी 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 रूल को फॉलो करते हैं।
जी। जी, एग्जैक्टली। हाँ। जी।
उसमें क्या ग्रीनरी देखना या नेचर को देखना वर्सेस आप कोई भी नॉर्मल चीज़, क्या उसमें कुछ फ़र्क होता है?
जी।
क्योंकि ये भी मैंने सुना हुआ है।
जी। Basically ideally it has no scientific reasons कि आप ग्रीनरी देखो या किसी और चीज़ को देखो। हाँ, लेकिन क्या होता है कि जब आप ग्रीनरी देखते हो तो आपको एक मगज में एक फ्रेशनेस वाला सेंसेशन आता है। ओवरऑल health में आपको एक मेंटल पीस मिलती है। जैसे आप कुछ अच्छी चीज़ देखते हो तो एक psychologically you are at peace, आप रिलैक्स हो जाते हो। और एक नॉर्मल चीज़ देखते हो तो इतना रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। तो आपको जो भी चीज़ पसंद है, किसी को ग्रीनरी पसंद है, किसी को कोई पोर्ट्रेट पसंद है, किसी को कुछ और पसंद है, आप वहाँ पे देखते रहिए। जैसे आप ऑफिस में बैठे हो, आप बाहर विंडो खोल के बाहर ट्रैफिक को देख लो, तो वो भी एक रिलैक्सेशन हो गया।
परफेक्ट,
मतलब you are removing your eyes from the screen, that is a basic principle.
वो बेसिक प्रिंसिपल है। परफेक्ट, परफेक्ट। तो अगर जो भी लोग सुन रहे हैं उनको अपनी health, eye health को हमेशा इंटैक्ट रखना हो, उसके लिए कोई डाइट है या क्या न्यूट्रिएंट ज़रूरी है और क्या खाना चाहिए?
जी। जी, बेसिकली जो आप अपनी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए जो भी न्यूट्रियल सप्लीमेंट्स लेते हैं वही आपकी आइज़ के लिए काम करेगी। ऐसा कोई मतलब पर्टिकुलर वो नहीं है कि आपने ये डाइट ले लिया तो आपकी आई साइट बढ़ जाएगी, या तो आपका जो कैटरेक्ट है डेवलपमेंट हो रहा है वो मैच्योर नहीं होगा, या तो वो कैटरेक्ट डिसॉल्व अपने आप हो जाएगा। वो भी एक मिसकंसेप्शन है कि भाई हमने पर्टिकुलरली ये अगर हम विटामिन ए ज़्यादा ले लेंगे या तो ये कोई खुराक ज़्यादा ले लेंगे तो हमारा जो मोती बिंदु बन रहा है वो अपने आप डिसॉल्व हो जाएगा, हमको ऑपरेशन में नहीं जाना पड़ेगा। ये है काफ़ी मिसबिलीफ। हाँ, उसका आपका जो मैच्योर होने का जो रेट है, जो प्रोग्रेस है, वो आप थोड़ा स्लो कर सकते हो with the help of the nutrient. जैसे विटामिन ई है, विटामिन सी है, विटामिन ए है, certain carotenoids are there, lutein जैसे है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो 40 साल के बाद, मैंने जैसे बोला कि 40 या 45 के साल के बाद पीछे का जो अपना पर्दा रहता है, रेटिना रहता है, उसमें डिजनरेटिव चेंजेस हो जाते हैं।
ओके।
तो वो डिजनरेटिव प्रोसेस जो है, we can reduce that progress.
Okay.
तो ये लेने से फ़ायदा रहता है।
अच्छा, जैसे vitamin A, vitamin C, vitamin E, carotenoids, lutein जो आपने बताया जो एक फाइटोन्यूट्रिएंट है, तो अ, ये रिच फूड, सो जैसे विटामिन ए या हम बीटा कैरेटिन जिसे कह सकते हैं, है ना, तो वो शायद हमें मिल सकता है गाजर में से,
ji. E कैरोटेनॉइड्स। जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। कैरेट्स हैं, green leafy vegetables हैं, फिर येलो फ्रूट्स हैं, any yellow fruits like papaya, orange, anything.
green leafy vegetables, any yellow, right right
So this is good food for the health.
right
जैसे आपको मैंगोज हैं, any yellow fruits and green leafy vegetables, जैसे अपना स्पाइनक रहता है, पालक रहता है, ये आप डाइट में ले लो, specially when you are above the age of the forty and specially बच्चों में तो विटामिन ए सप्लीमेंट रहेगा तो उनका जो मायोपिया का जो प्रोग्रेस है, that we progress we can reduce.
hmm hmm बस okay.
उसमें ऐसा, उसमें भी एक जैसा मिसबिलीफ रहता है कि जैसे हम बच्चे को गाजर खिलाएंगे तो उसका जो चश्मे का नंबर है वो उतर जाएगा, वो चश्मे का नंबर कभी नहीं उतरता है। अनलेस अदरवाइज आप कोई ऑपरेशन कराते हो, जैसे नंबर उतारने के लिए ऑपरेशंस रहते हैं, उससे वो नंबर जाता है। बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपने ये सप्लीमेंट ले लिया तो आपके नंबर उतर जाएंगे या तो नंबर चले जाएंगे, ये नहीं होता है।
Okay okay so vitamin A, vitamin E, vitamin E आपको कुछ सीड्स में से भी मिल जाता है, पंपकिन, सनफ्लावर सीड्स वगैरह, और विटामिन सी खट्टे फ्रूट्स में से, लेमन, ऑरेंज, पपाया, एप्पल में से मिल जाएगा।
बिल्कुल। हाँ, यस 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 खट्टे फ्रूट्स है जी जी जी,
ग्रेट। और कैरेटिनॉइड कैरेटिनॉइड्स जो है वो अगेन ऑरेंज और रेड कलर के फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में से।
उसमें से मिल जाता है।
अमेजिंग। सो ये सारी चीज़ें रेगुलरली अपने डाइट में तो ऐड कर ही सकते हैं, बट उसके अलावा लाइफस्टाइल में कुछ ऐसा चेंज है कि जो वो करे ताकि eye health बिगड़े नहीं या और ज़्यादा इम्प्रूव हो जाए?
जी बिल्कुल। जैसे हम अपने बॉडी के इम्प्रूवमेंट के लिए, एक पीसफुल लाइफ के लिए हम सुबह में योगा करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो ये एक सीधा सा प्रिंसिपल है। अगर आपकी ओवरऑल health अच्छी है तो आपका eye health अपने आप अच्छा होने वाला है। मतलब आप योगा कर लो, मेडिटेशन कर लो, एक्सरसाइज कर लो, उसकी वजह से क्या होगा कि आपका जो बॉडी का एक ब्लड सर्कुलेशन रहता है, एक बॉडी का जो नॉर्मल रूटीन मैकेनिज्म रहता है, वो पंप अप हो जाता है, तो उसकी वजह से ओवरऑल health is improve, तो ऑब्वियसली eye health भी इम्प्रूव होने वाला है। और पर्टिकुलरली एक्सरसाइज रहती है, आई की पर्टिकुलर एक्सरसाइज रहती है to increase the strength of your muscles, particularly accommodation, convergence के लिए एक्सरसाइज रहती है। जिस बच्चे को, जैसे छोटा बच्चा है उसको जन्म से थोड़ा स्क्विंटिंग आई है, टेढ़ापन है, मतलब टेढ़ापन परमानेंट नहीं रहता है, लेकिन वो कभी कभी मार्क करेंगे कि कहीं बच्चा फोकस कर रहा है तो उसकी आंख टेढ़ी हो जाती है। नॉर्मली आपको टेढ़ी नहीं दिखेगी, लेकिन जब आप उसको बोलोगे कि चल मैं तेरा फोटो खींच रहा हूँ, तब वो जब जब फोकस करने लगे, कॉन्सेंट्रेट करने लगे, तब आपको लगेगा कि उसकी एक आंख डेविएट हो रही है।
ओके।
अगर वो टीवी भी देख रहा है ध्यान से ऐसे करके, तो आपको दिखेगा कि हाँ भी उसकी एक आंख टेढ़ी हो रही है। फिर जब वो कुछ नॉर्मल होगा तो आँख अपने आप नॉर्मल हो जाएगी। उसको हम हमारी टर्मिनोलॉजी में फोरिया बोलते हैं।
तो ये जब ये फोरिया, क्योंकि फोरिया है उसके बाद फोबिया आता है, तो मतलब फोरिया है तब तक आप वो स्क्विंट रिकवर कर सकते हो। वंस वो स्क्विंट चली जाती है, मतलब एस्टाब्लिश हो जाता है squint, then the surgery is the only solution. लेकिन जब तक स्क्विंट परमानेंट नहीं हुआ है, जब वो डेवलप हो रहा है, तो अगर आप ये सब एक्सरसाइज करोगे प्रॉपर ग्लासेस पहन के, उसके जो नंबर्स रहते हैं, कब क्या ये कभी कभी कब होता है कि जब हाई नंबर्स के स्पैक्स होते हैं, बच्चा स्पैक्स नहीं पहनता है, तो उसकी जो एक वीक आई है वो डिविएट होने लगती है। तो वो वीक आई को मजबूत करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए there is certain exercise, तो उसको वो हेल्पफुल हो सकती है।
तो सर आपने जो बताया कि योगा ओवरऑल health के लिए अच्छा है, मेडिटेशन भी अच्छा है eye health को लेकर, बट अगर किसी को स्पेसिफिक आई की एक्सरसाइज करनी है, किसी को इश्यू है तो क्या करना, कितना करना, और अगर किसी किसी को इश्यू नहीं है बट ओवरऑल eye health को स्ट्रॉन्ग करना है तो उसके लिए कोई एक्सरसाइज?
जी बिल्कुल, आ, मैंने जैसे पहले बताया कि जैसे छोटा बच्चा है उसको आई डेविएट हो रहा है, उसका एकोमोडेशन और कन्वर्जेंस पावर्स कम हो रहा है, तो उसकी उसके लिए एक स्पेसिफिक एक्सरसाइज है। उसके लिए सबसे पहले तो क्या करना है कि बच्चे का जो उसको करेक्ट एंड करेक्शन जो डॉक्टर ने दिया हुआ है, जो चश्मे का नंबर आपको दिया हुआ है, उस वो, वो नंबर का चश्मा उसको पहन लेना है। फिर जैसे हमारे सबके घर में एक पेन रहती है, पेन मिलेगी?
जी सर, पेन।
तो जैसे हमारे सबके घर में ऐसा एक पेन रहता है या पेंसिल रहती है, उसका आपको ये कवर निकाल के उसका ये जो निब रहता है, पॉइंट जो रहता है, उसको आपको ऐसे होल्ड करना है। मतलब आपका जो बच्चे का, ये बच्चे को खुद होल्ड करना है, पेरेंट्स को होल्ड नहीं करना है। तो बच्चा ऐसे ही अपने अपनी ये पूरा आर्म स्ट्रेच करके ऐसे पेन को पकड़ेगा, फिर धीरे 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 दोनों आई से उसको नीब, उसका जो ये पॉइंट रहता है वहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करेगा। ऐसे धीरे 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 नज़दीक लाएगा वो पेन को। फिर एक समय ऐसा आएगा कि उसका जो टीप है वो एक तो उसको पहले क्लियर दिख रहा था, लेकिन अभी वो ब्लर देखने लगेगा, तो उसको बोलो वहीं रुक जाए, जहाँ पे ब्लर दिख रहा है वहीं पे रुक जाए। फिर वो थोड़ा, जैसे मैंने बोला है कि आई अपना कैमरा जैसा है, वो ऑटो फोकस कर लेता है, तो जैसे ब्लर वहाँ पे रुका हुआ है तो आई को वो थोड़ा स्ट्रेस करेगा तो वो क्लियर क्लियर हो जाएगा। तो जब ये क्लियर होता है तो बस वो उसको क्लियर रखने के लिए पूरा एफर्ट्स देना है। वो अगर एफर्ट्स नहीं करेगा तो वो ब्लर हो जाएगा, क्लियर होके ब्लर हो जाएगा। तो उसको ये पूरा ट्राई करना है कि वो क्लियर बना रहे और उसको ऐसा क्लियर जो है वो एटलीस्ट दस सेकंड पकड़ के रखना है। फिर वो उसको लगेगा कि नहीं अभी मैं नहीं सपोर्ट कर सकता हूँ, उसको रिलीज, फिर वापस जाना है, फिर ऐसे धीरे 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 नज़दीक आना है, फिर जो वहाँ पे ब्लर होगा फिर उसको वहाँ पे कॉन्सेंट्रेट करना है। ये एक एक्सरसाइज है। फिर दूसरी एक्सरसाइज ये है कि वही पेन वापस पकड़ो, उसको धीरे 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 नज़दीक लाओ, धीरे धीरे नज़दीक लाओ। फिर एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जब वो नीब है, जो पॉइंट है, वो डबल दिखने लगेगा, उसको हमारी भाषा में डिप्लोपिया बोलते हैं। तो वो जो डबल इमेज दिखाई देगी वहाँ पे उसको रुक जाना है। फिर उसको फिर अगेन वो आई पे एफर्ट्स करेगा तो वो दो में से एक हो जाएगी। फिर वो जब तक एक रहेगी वो उसको होल्ड करके रखता है। It is not so easy, जितना सुनाई देता है इतना ईजी नहीं है, क्योंकि वो जैसे ही एक ट्राई करेगा फिर उसकी आँख को पेन या दर्द होने लगेगा, वो रिलीज कर देगा। तो अगर तो ये एक्सरसाइज करनी है।
ओके,
और ऐसे ऐसे आपको ये जो डिस्टेंस है जो आँख और नीब के बीच का, वो जितना जितना कम होने लगेगा उसके ही इतने मसल्स उसके स्ट्रांग होते रहेंगे।
okay, ये कितना करीब लाना चाहिए जब तक ब्लर होता है?
तो आई जी आइडियली टेन टू ट्वेंटी twelve centimetre तक उसको ये रहता है क्लैरिटी। तो जैसे पहले जो ब्लड रहता है वो एकोमोडेशन के लिए है, और जब डबल दिखता है वो कन्वर्जेंस के लिए है।
और ये अकोमोडेशन कन्वर्जन का मतलब क्या?
जी, उसमें क्या होता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि आ, अपना आई है वो ऑटो फोकस करता है, तो एकोमोडेशन क्या होता है कि जब आपका कोई नियर पॉइंट जब ब्लर होने लगता है तो accommodation comes into the play. Accommodation काम लगता है उसको क्लियर करने के लिए। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि 40 साल के बाद अपने को चश्मे का नंबर लगता है नज़दीक के लिए, तो वो क्यों लगता है? क्योंकि up to 40 your accommodation is very good, तो आपका आई नज़दीक का काम अपने आप कर लेता है। लेकिन 40 साल के बाद उम्र की वजह से क्या होता है कि वो जो एकोमोडेशन के लिए जो मसल्स रहते हैं वो थोड़े वीक हो जाते हैं, तो फिर वो जो एकोमोडेशन पावर है जिसको हम डायप्टर में मेज़र करते हैं वो पावर कम होने लगता है। तो जितना पावर कम होता है उतना ही हमको बाहर से सपोर्ट देना पड़ता है। जैसे मैं आपको सिंपल एग्जांपल दूं कि दो डायप्टर का पावर उसका कम हुआ है तो उसको हमको नज़दीक का दो नंबर का चश्मा देना पड़ेगा। मतलब जो बॉडी का कम हो गया है वो बाहर से हम सपोर्ट कर रहे हैं। This is the mechanism.
Correct, correct, correct.
तो बच्चों में अगर हम ये एक्सरसाइज कराएंगे तो क्या होगा, उसका जो एकोमोडेशन और कन्वर्जेंस के लिए जो मसल्स है वो स्ट्रांग हो जाएंगे। तो उसकी वजह से उसका जो फोरिया है जो स्क्विंट में डेवलप हो रहा है वो प्रोग्रेस कम हो जाएगा और he can come to the normal also.
Okay, okay, तो ये कितना करना चाहिए, कितनी बार करना चाहिए?
जी जी
टेन सेकेंड होल्ड आपने बताया, कितनी बार करना चाहिए और कौन से उम्र के बच्चों से शुरू करना चाहिए?
जी, ये जब से मतलब जब से बच्चे समझदार हो जाए, अपने आप करने लगे, तब से आइडियली ये करना चाहिए। ये ऐसे आपको एक, जब आप एक बार बैठते हो, एक, एक सेशन करते हो तो एक सेशन में ऐसे दस बार करना है और दिन में ऐसी दस सेशन करनी है। जैसे एक सेशन में आपने दस बार कर लिया ऐसे, फिर एक घंटे के बाद और कर लो, ऐसे दिन में पूरी दस सेशन करनी है। तो ultimately it will hundred times. एक सेशन में दस कर रहे हो और ऐसी टेन सेशंस कर रहे हो तो it will nearly hundred times you have to.
अच्छा, hundred times हुआ तो उन लोगों के लिए हंड्रेड टाइम्स कि जिनको कोई इश्यू है आई रिलेटेड या इश्यू नहीं है?
जी बिल्कुल, नहीं इश्यू नहीं है, उनको इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ ये है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि भी मेरे को नियर विजन ब्लर होने लगा है, या तो मेरा मेरे at the end of the day मैं पूरा मेरा आई पेन हो रहा है, I am मेरी आई थकने लगती है, आँख थकने लगती है, बॉडी तो थका ही रहा है, आँख भी थकने लगती है। आँख थकने लगेगी वो कैसे पता चलेगा? तो जैसे आपको शाम को रात को हेडेक होता है, पूरा दिन कुछ नहीं रहता है, लेकिन शाम को हेडेक रहता है, आपको कुछ करने की इच्छा नहीं होती है, even you will not like to watch the TV also. तो ये सब जो सिम्टम्स है, जो साइंस है, वो अपना आई टायर्ड आई का साइंस है। तो जब ये होने लगता है तो यू कैन यूज़ दिस, तो it will help you out.
okay Okay, so अगर कोई सिम्टम है तो आप hundred times ten into ten इस तरह से आप करें, बट लेट से किसी को इश्यू नहीं है और आई स्ट्रॉन्ग करनी है तो ये मिनिमम कितनी बार कर सकते?
जी। yes. जी। जी। आप दिन में तीन चार बार कर सकते हो, जैसे सुबह में उठ के कर सकते हो, रात को सोते टाइम या दोपहर में, ये तो कहीं भी, भी हो सकता है। जैसे आप ऑफिस में बैठे हो, हाँ ऑफिस में लोग हंसेंगे कि ये बंदा क्या कर रहा है वैसे, लेकिन this is worth.
Correct, absolutely. मुझे याद है जब हम छोटे थे कहीं ना कहीं ऐसा सुना हुआ था, बट जिन लोगों को चश्मे होते हैं उनको ये एक्सरसाइज करने से कभी ऐसा उनको लगता है कि चश्मे पहनकर ही पहले तो करना चाहिए कि नहीं, और दूसरा कि क्या अगर वो करेंगे तो उससे नंबर कम हो जाएंगे या बढ़ेंगे नहीं, क्या होगा?
जी। जी। नहीं, उससे नम, उसका नंबर से कोई लेना देना नहीं है।
ओके।
उसका बेसिकली क्या है कि आपका एकोमोडेशन और कन्वर्जेंस स्ट्रांग हो रहा है। तो जैसे आपका बाइनोकुलर विजन सफ़र हो रहा है या तो आपका point of near vision suffer हो रहा है, तो ये उसमें काम लगेगा।
हम्म। ओके, और चश्मे पहन के ही करना।
चश्मा तो पहनना ही करना है, क्योंकि उसमें क्या होगा कि अगर आपने चश्मा नहीं पहना है तो उसकी वजह से जो क्लैरिटी नहीं आ रही है, तो फिर वी विल कंफ्यूज कि ये जो मैंने चश्मा नहीं पहना है इसलिए मेरे को ब्लर दिख रहा है या एक्चुअली मेरे को ब्लर दिख रहा है। So if you are using the glasses, you wear the glasses and you do the exercise.
Okay, अब जितने लोगों को भी ग्लासेस है, स्पेक्टिकल्स हैं, उनको उनके पास तीन ऑप्शन होते हैं।
जी।
एक तो या तो चश्मे पहने रेगुलरली, दूसरा होता है कॉन्टैक्ट लेंसेज पहने, तीसरा होता है कि वो लेसिक करवा दे।
जी। जी। जी।
तो क्या सही है ये आपके हिसाब से? कोई साइड इफेक्ट किसी की भी है?
जी। देखो, सबसे बेस्ट है वो तो चश्मा है, लेकिन आज के ये जो मतलब हमारा जो कॉस्मेटिक हमारा बहुत ज़्यादा हो रहा है, स्पेशली इन द लेडीज़, और लेडीज़ में भी जब मैरिजेबल एज में लड़कियां पहुंचती है तो कभी-कभी क्या होता है कि भी चश्मे की वजह से उनको मैरिज में वो थोड़ा कंप्लेन आता है, या फिर कोई ऐसी जगह पे जॉब मिलती है जैसे आर्मी में, नेवी में, तो वहाँ पे स्पेक्स अलाउड नहीं रहते हैं, तो उनकी वजह से उनको जॉब में मिलने में भी दिक्कत होती है, फिटनेस मिलने में भी दिक्कत होती है। तो अगर आपको चश्मा है, नंबर है, तो मैं समझता हूँ या तो आप चश्मा पहनिए या तो लेजिक में जाके चश्मे का नंबर उतार दीजिए, क्योंकि कॉन्टैक्ट लेंस पहले बहुत यूज़ होता था जब लेजिक नहीं था अपने पास, या लेजिक इतना फ्रिक्वेंटली हम नहीं करवाते थे, तो उस टाइम पे कॉन्टैक्ट लेंस का क्रेज़ ज़्यादा था। या तो जो पेशेंट लेजिक के लिए फिट नहीं होते हैं, जैसे उनका कॉर्नियल थिकनेस जो चाहिए मिनिमम फॉर लेजिक सर्जरी, अगर इतना थिकनेस नहीं है तो they are not fit for the LASIK surgery, तो उनके लिए फिर contact lens is an option, right?
okay,
So I will, my, I myself will prefer either you wear the specs or you go for the LASIK. Contact lens, little bit I, I am not in, uh, मतलब in favor of contact lens.
अच्छा, सो let's say अगर uh, कोई चश्मे और लेसिक दोनों नहीं चाहते हैं और कॉन्टैक्ट लेंसेज उनको कोई भी वजह से पहनने ही पड़ते हैं, तो फिर वो क्या क्या ध्यान में रख सकते हैं ताकि वो डैमेज ना करें, ऐसा कुछ?
जी। जी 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 जी। जी। बिल्कुल। कॉन्टैक्ट लेंस में क्या होता है कि पहले तो कौन नहीं पहन सकता कि वो they are not fit for the contact lens. तो जिनको फ्रिक्वेंटली आई एलर्जी होती है, आई इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा रहता है, फिर वो डस्टी एनवायरनमेंट में रहते हैं, क्योंकि आप देखो कि आपका जो रेसिडेंस है वो डस्टी एरिया में है, या तो आपका जो वर्किंग एरिया है वहाँ पे डस्ट बहुत ज़्यादा आ रही है, और आपका ड्राई आई का प्रॉब्लम है जैसा मैंने बोला। तो क्योंकि क्या होता है कि जब आप कॉन्टैक्ट लेंस आई पे रखते हो तो उसकी वजह से भी ड्राई आई डेवलप होने वाली है, क्योंकि वो टीयर फिल्म अगेन वो इतना स्प्रेड अच्छा नहीं होगा, तो उसकी वजह से ड्राई आई होने वाली है। तो ये जो लोग हैं उनको तो पहले कॉन्टैक्ट लेंस पहनना ही नहीं है, नंबर वन। फिर जो पहनते हो तो आपको क्या ध्यान रखना है, तो सबसे पहले तो ये जो है कि वो आपके आई पे प्रॉपरली फिट होने चाहिए, लूज फिटिंग वाले नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर लूज फिटिंग हुआ तो वो कॉर्निया पे स्क्रैच करने लगेंगे और it will result in keratitis corneal infection, और वो बहुत मतलब विजन थ्रेटनिंग कंडीशन है, फिर वो कभी कभी वो इरिवर्सिबल भी हो जाता है। तो आप कॉन्टेक्ट लेंस की वजह से आपका आई को वो नुकसान हो सकता है। तो आप ये समझ लीजिए कि सबसे पहले it should be properly fit. फिर आपका जो प्रिस्क्रिप्शन, जैसे आपका चश्मे का भी नंबर रहता है उसमें कॉन्टैक्ट लेंस का भी नंबर रहता है, तो जो कॉन्टैक्ट लेंस का नंबर वो है वही नंबर का आपने पहना है कि नहीं, वो इंश्योर कीजिए। फिर आता है उसका टाइम शेड्यूल कि भाई दिन में कितना टाइम पहन सकते हैं, कितना घंटे पहन सकते हैं, तो वो डिसाइड कौन करेगा, वो आई डॉक्टर डिसाइड करेगा, क्योंकि वो आपका कॉर्निया देखेगा कितना हेल्दी कॉर्निया है, टीयर फिल्म फॉर्मेशन कितना हेल्दी है, उस हिसाब से वो आपको सजेस्ट करेगा कि भाई आप दिन में तीन घंटे पहनिए, तीन घंटे निकाल दीजिए, फिर तीन घंटे पहनिए, तीन घंटे, या तो बोलेगा आप सुबह से शाम तक पहन सकते हो, जैसे आपका आई का health कंडीशन है, तो वो स्ट्रिक्टली फॉलो करिए। ऐसा नहीं है कि हम कोई मैरिज में चले गए पूरा दिन पहन के, कभी कभी तो क्या होता है रात को पहन के भी सो जाते हैं, फिर सुबह में इतना चिपक गया होता है कि वो पूरा आई कॉर्निया डिस्टर्ब डिस्ट्रॉय कर देता है।
सोते अच्छा।
तो हमेशा कभी भी सोने के टाइम से पहले आपको निकाल देना है। फिर दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट है उसका हाइजीन, उसको क्लीन रखने का, क्योंकि जब आप कॉन्टैक्ट लेंस निकाल के रखते हो तो it comes in the contact with the environment. Environment में से जो डस्ट पार्टिकल है, जो बैक्टीरिया पार्टिकल है, वो उस पर लगते हैं, तो उसके लिए मैन्युफैक्चरर उसके साथ सॉल्यूशन देता है, या तो आई डॉक्टर ने आपको कोई सॉल्यूशन सजेस्ट किया है, उससे आप पूरा अच्छा क्लीन करिए। वो उसको रब एंड रिंस बोलते हैं, अपनी उंगली में कॉन्टैक्ट लेंस ऐसे बिठा के सॉल्यूशन इसमें लेके ऐसे पूरा रब करके आपको करना है, फिर उसको सॉल्यूशन में सोक करना है, और फिर आपको जो लेंस का जो केस मिलता है उसमें आपको ओपन एयर में ड्राई करने के लिए छोड़ देना है।
ओके।
फिर वो सॉल्यूशन भी कम चेंज करना है, वो जो केस रहता है वो भी चेंज करना है, ये सब प्रोटोकॉल आपको हंड्रेड परसेंट करना है। अगर आप इतना सीरियसली उसको हाइजीन मेंटेन कर सकते हो then only you prefer the contact lens.
Okay,
इसीलिए मैंने शुरुआत में बताया कि भी I will prefer the specs and the LASIK rather than the contact lens.
perfect. So thank you so much sir, आपने बहुत डिटेल में सारी चीज़ें बताई, बट मेरे अभी भी दो सवाल इम्पॉर्टेंट है।
जी
एक डायबिटीज़ को लेकर, हमने डायबिटिक रेटिनोपैथी बहुत सुना हुआ है, लोग डरते भी हैं, तो डायबिटीज़ वालों को eye health कितना ज़रूरी है उसका ध्यान रखना, या रेटिनोपैथी के बारे में आप कुछ शेयर करना चाहिए?
जी आ, बिल्कुल, क्योंकि आज डायबिटीज़ स्पेशली इन गुजरात, जैसे गुजरात को पूरा देश का डायबिटिक कैपिटल हम बोलते हैं, क्योंकि पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा डायबिटिक का प्रीवेलेंस रेट हमारे यहाँ है। और डायबिटीज़ क्या है कि जैसे आप जैसे हम उसको बोलते हैं टर्माइट या तो जो बोलते हैं उदय, it's just like that disease. वो अंदर से पूरे बॉडी के जो वेसल्स रहते हैं ना उसको पूरा डैमेज करता रहता है, तो उसकी वजह से आपका किडनी भी अफेक्ट होता है, आपका हार्ट भी अफेक्ट होता है, आपका आई भी अफेक्ट होता है। और eye is the only body, आँख पूरे पूरे अपनी जो बॉडी है उसमें आँख ही ऐसा चीज़ है, आँख ही एक ऐसा ऑर्गन है जहाँ पे हम ब्लड वेसल्स देख सकते हैं।
ओह।
बाकी आप देखो ये बाहर से देखने जाओगे तो आपको हार्ट नहीं दिखेगा, किडनी नहीं दिखेगा, लेकिन अगर आप मशीन से आप जब आँख चेक करते हो, जैसे हम पर्दा जब चेक करते हैं जिसको रेटिना बोलते हैं, तो we can see that live vessels. तो किसी भी को अगर बॉडी में कोई भी डिसीज़ हो रहा है तो सबसे पहले हमको वहाँ से हम डायग्नोज कर सकते हैं। कभी कभी तो क्या होता है कि जैसे हमने जैसे आपको एक प्रोटोकॉल बताया कि साल में एक बार हमको आपको हमारे पास आना है, तो जब पेशेंट हमारे पास आता है, जब हम उसको डायलेट करके रेटिना चेक करते हैं तो वी से भाई हमको डायबिटीज़ है, बोलता नहीं मेरे को कुछ पता ही नहीं है। फिर हमको बोलते हैं कि भाई तू जाके ब्लड टेस्ट करवा के आ। फिर वो दूसरे दिन फ़ोन करता है, हाँ साहब मेरा तो डायबिटीज़ इतना आया हुआ है, उसको मालूम ही नहीं था। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जब आप ये regular checkup, body checkup, eye checkup करवाते हो साल में एक बार, तो काफ़ी सारे जो अननोटिस डिजीज़ है जैसे डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, ये सब आपको मालूम पड़ जाता है, क्योंकि वो immediately we can see live from the blood vessels with the help of the indirect या ऑफ्थेल्मोस्कोप, इसको हम फंडस एग्जामिनेशन बोलते हैं। और अभी इतना एडवांसमेंट हो गया है कि we are doing the angiography also, we are doing the laser also for the diabetic retinopathy. तो ये है कि जैसे आपको डायबिटीज़ है तो आप मेक श्योर कर लो, जैसे हमने प्रोटोकॉल बनाया था अभी साल में एक बार आपको चेक कराना है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो मैं आपको बोलूँगा साल में दो बार चेक कराओ, हर छः महीने भी जाके चेक कराओ, क्योंकि उसमें क्या होता है कि आपकी जो खून की नली रहती है, वो खून की नली जो रहती है वो पतली हो जाती है, फिर उसमें से खून जरने लगता है, तो वो खून जब जरने लगता है तो वो पूरे पर्दे पे फैल जाता है, तो उसकी वजह से आप सुबह में उठोगे तो आपको पता चलेगा ये आँख से दिखता ही नहीं है, क्योंकि वो पूरा अननोटिस चला गया था। अगर आप हर छः महीने पे चेकअप कराते हो तो अगर वो कहीं से भी खून जरना शुरू हुआ तो हम immediately with the help of the laser वो हमको सील कर सकते हैं।
जैसे मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ, आपके घर में वाटर पाइपलाइन है, अगर कहीं से भी लीक हो रही है तो आप वो एमसील लगा देते हो तो लीकेज बंद हो जाता है। सिमिलरली आँख का है, उसमें अगर कोई नली में खून झर रहा है तो वहाँ हम लेज़र से सील कर देते हैं तो वो खून झरना बंद हो जाएगा। तो और दूसरा ये है कि उसकी वजह से आँख का जो नुकसान हो रहा है दिखने के लिए वो बिल्कुल हम प्रिवेंट कर सकते हैं। और डायबिटीज़ में मैंने जैसे बोला कि वो प्रोग्रेस भी बहुत ज़्यादा होता है, अगर वो अननोटिस रह गया, पूरे आँख में फैल गया, तो फिर वो डिफ़िकल्ट हो जाता है रिविज़न रिकवर करने के लिए। अगर आपके फैमिली में किसी को भी डायबिटीज़ हिस्ट्री है, मान लो आज आपने टेस्ट करवाया आपको डायबिटीज़ नहीं है, लेकिन अगर आपके मदर फादर में किसी को डायबिटीज़ है, क्योंकि इट इज़ हेरिडेटरी, जैसे कोई हमारे मदर फादर जाते हैं तो हमको अपना जो बोलते हैं वो अपना वारिस बना के जाते हैं, उनका वो बंगला भी देते हैं, ज़मीन भी देते हैं, तो साथ में डायबिटीज़ भी देते हैं। तो वो डायबिटीज़ भी अगर आपके फैमिली में किसी को है तो आप भी थोड़ा चौकन मतलब भी चौकन्ना हो जाइए, कॉशियस हो जाइए और हर छः साल छः महीने पे आपका आई चेकअप करवा लीजिए। और जब आई चेकअप करवाने जाते हो तो उसको एक दिन पहले आपका खून का भी डायबिटीज़ के लिए जांच करवाने दें, क्योंकि जब आप डॉक्टर के पास जाओगे तो आपका वो रिपोर्ट भी रेडी होगा कि जैसे ये मेरा ब्लड शुगर का रिपोर्ट है और आप मेरा आँख चेक कर लीजिए। तो it is very important to do the eye checkup every six month for the diabetic patient.
Okay, हर छः महीने पे एक बार ज़रूर चेकअप करवाना चाहिए अगर किसी को डायबिटीज़ है।
जी बिल्कुल कराना चाहिए।
परफेक्ट। सर, आज आई डोनेशन को लेकर भी बहुत सारे कंसेप्शन, मिसकंसेप्शंस है या मिथ है, और eye donation is a beautiful thing, but कुछ लोगों को ऐसा होता है मुझे चश्मे हैं तो मुझे नहीं करवाना चाहिए डोनेशन, तो कौन करवा सकते हैं आई डोनेशन और कौन से मिथ है?
जी। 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 yes. जी। जी, चक्षुदान हर कोई कर सकता है। और आप सोचो अगर आप चक्षुदान करते हो तो आपके जो आईज़ है उसकी वजह से आप दो लोगों को आंख देख सकते हो, या आपकी जो आईज़ का जो हम यूज़ करते हैं उसमें से दो लोगों को दृष्टि मिल सकती है। और with the modern advance technology हम उसका और भी तीन या चार लोगों में भी वो दृष्टि वापस ला सकते हैं। तो और ये एक, एक कंसेप्ट मिसकंसेप्ट रहता है कि जैसे मेरा मोतिये का ऑपरेशन हो गया है तो मैं आई डोनेट नहीं कर सकता हूँ, मेरे को बहुत हाई नंबर के ग्लासेस है तो मैं नहीं कर सकता हूँ, या तो मेरे को कभी आँख में इंजरी हुई थी तो मैं नहीं दे सकता हूँ। ऐसा कुछ नहीं होता है।
अच्छा,
कोई भी कोई भी व्यक्ति कोई भी उम्र में, मतलब ज़ीरो से लेके पूरे हंड्रेड साल का जो बंदा है वो आई डोनेट कर सकता है।
वाह,
वो आई डोनेट जो आप करते हो उसमें से हम यूज़ करके और दो लोगों को दृष्टि दे सकते हैं। और आज ये एक भी एक मिसकंसेप्ट है, काफ़ी लोग ये मानते हैं कि भी हमने चक्षुदान करेंगे तो फिर हम अगले जन्म में फिर हम ब्लाइंड होंगे। वैसे भी एक बहुत ज़्यादा भी वो एक बिलीफ है, तो वो बहुत बिल्कुल गलत है, उसका और नेक्स्ट बर्थ का कोई लेना देना नहीं है।
फिर वो रहता है कि भी हमारा वो लोग आ चक्षु निकालेंगे तो फिर वो पूरा फेस डिसफिगरमेंट हो जाएगा, ऐसा भी नहीं होता है। जब हम आई बॉल निकालते हैं तो उसकी वजह से उनकी जगह पे हम कॉटन बॉल रख के उस पर आर्टिफिशियल आई लगा देते हैं, तो आपका फेस में कोई डिसफिगरमेंट नहीं होता है। और जो चक्षुदान करना है वो आपके मृत्यु के बाद करना है, जीने जीते जीते को चक्षुदान करना ही नहीं है। तो एक संकल्प हर एक लोगों को लेना चाहिए। जैसे आप एक व्हील बनाते हो, मैं तो हमेशा बोलता हूँ फैमिली को, जैसे व्हील इज़ अ ट्रेडिशन. जब कोई भी बंदा रहता है तो मरने से पहले अपना व्हील करके जाता है कि भी उसके बाद कोई पंगा नहीं होना चाहिए। तो वैसे ही मैं तो ये बोलता हूँ, जिस दिन व्हील करते हो उस दिन चक्षुदान का संकल्प भी कर लो कि भाई मेरे मरने के बाद चक्षुदान करेंगे। और मैं ये भी बोलता हूँ, अगर वो किसी ने आ, पहले से नहीं तय किया है तो अगर वो व्यक्ति का मृत्यु होता है तो उसके बाद में उसके जो नेक्स्ट किन रहते हैं, उनके जो बच्चे लड़के रहते हैं, वो भी वो तय कर सकते हैं कि भाई हम हमारे फादर मदर जो भी है उनका चक्षुदान करना है। और अभी तो क्या है, चक्षुदान बहुत आराम से आप फ़ोन करो, इमीडिएटली आपके पास व्हीकल आ जाता है, डॉक्टर की टीम आ जाती है, वो लेके चली जाती है। तो मेरा एक सबसे ये अपील है कि चक्षुदान अवश्य करें, वो संकल्प जीते जी अपने ही कर लीजिए। बिल्कुल।
Such a beautiful message sir आपने जो दिया है, क्योंकि ऑर्गन डोनेशन बोलो या यू नो चक्षुदान कहो, किसी का आप भला कर रहे हैं तो क्यों नहीं वैसे ही आप मरने के साथ लेकर जाने वाले, क्यों नहीं किसी का भला करके जाए।
जी। जी बिल्कुल।
That is so beautiful sir, मुझे बहुत मज़ा आया, बट अभी भी मैं आपको छोड़ने नहीं वाली हूँ।
नहीं बिल्कुल।
आखिर कुछ सेकेंड, कुछ मिनट्स हम इंटरेस्टिंग कुछ करते हैं, है ना।
जी।
हम एंड कर रहे हैं बट एंड भी ऐसे करते हैं ताकि जो जो हमने अभी तक डिस्कशन किया है, बहुत सारी चीज़ें, मुझे तो लगता है कि ये पॉडकास्ट मैं खुद दो तीन बार देखूंगी, you know कुछ कुछ पॉइंट्स भी नोट करूंगी एंड आई मेक श्योर कि मैं कुछ चीज़ें जो मुझे फॉलो करने की ज़रूरत है आई फॉलो दैट. बहुत अबंडेंस ऑफ नॉलेज मिला है सर, बट इसको समराइज करने के लिए रैपिड फायर करते हैं, है ना?
Okay, I am ready for that.
<laughs> अमेजिंग। सो सर मैं क्या करूंगी, यहाँ पर आपको कुछ सवाल पूछने वाली हूँ, आपको एक वर्ड, एक सेंटेंस या एक मिनट में उसका जवाब देना है। It will be very quick.
बिल्कुल बिल्कुल, Done,
Let's start. So sir तैयार हैं आप?
ready. Should
ग्लासेस, कॉन्टैक्ट लेंस या LASIK?
I will prefer glasses, then second LASIK and last contact lens.
Perfect. Quick tip, किसी को भी बहुत दर्द हो रहा है आंखों में स्क्रीन का यूज करके,
Twenty twenty twenty, follow that rule, it will help.
कोई आई रिलेटेड फन फैक्ट है जो आपने कहीं सुना हो?
Eye is the only organ in the body which uh, shows your emotions.
ओह इंटरेस्टिंग। कितनी बार एक नॉर्मल इंसान को आई चेकअप करवाना चाहिए?
Once a year, just before the day of his birthday.
Before the day of the birthday, once a year. कौन सी एक कॉमन आई कंडीशन है जो आपने सबसे ज्यादा ट्रीट करी है?
Uh, cataract is the most, uh, because uh, हर एक में होता है. Uh, it's related to age. And then the dry eye nowadays.
Okay, cataract and dry.
Dry eye.
Cataract surgery को एक सेंटेंस में एक्सप्लेन करना हो तो कैसे?
Uh, go for the surgery, get rid of it and live the healthy life.
ओके, जो स्क्रीन अवॉइड नहीं कर सकते हैं वो उसके लिए कोई एडवाइस, कोई टिप?
हाँ, मतलब you use the high resolution screen and follow the twenty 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 again.
कोई number one myth?
Number one month is वही, uh, चक्षुदान के बाद नेक्स्ट बर्थ आपका ब्लाइंड रहेगा।
इंडिया में eye health का फ्यूचर क्या है?
बहुत ब्राइट फ्यूचर है, क्योंकि I will go in some little bit in depth. देखिए, यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी आ रही है, टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट आ रहा है, और in comparison to Europe and US countries, वो जो टेक्नोलॉजी यूज़ करने की जो हमारे पास फ्रीडम है, and nowadays government has taken so many proactive stage to allow the uses of such technology. So nowadays India is becoming the eye tourism, uh, eye care tourism for the other countries.
Beautiful, beautiful. Sir, जब बहुत ज़्यादा स्क्रीन का इस्तेमाल करके आंखें थक चुकी है तो क्या पटेटो स्लाइसेस रख सकते हैं?
Uh, I don't think it will help you. हाँ, you can put that uh, whip, uh, जो अपने uh, uh, whips आते हैं with uh, menthol and all use thing, that will give that uh, smoothing effects.
Hmm.
That's all. Because what uh, what happens, it has created a dry eye. So when you are closing your eyes, your tear film will spread. फिर आप उसके ऊपर क्या रखते हो? Nothing matters.
So temporary yes, but permanent no.
Temporarily, yes. Yes, permanent.
Okay, okay. Sun sun glasses किसी को चूज करने हो, उसमें नंबर वन चीज़ कौन सी देखनी चाहिए?
Uh, anti-reflective glass uh, and uh, that is more, अभी यूवी रेज काफ़ी आ रहे हैं, तो go for that glasses with monomer content.
Okay,
They call it C R thirty nine.
Okay. जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को लेकर क्या ध्यान में रख सकते हैं?
जी, बच्चा जब भी पढ़ाई करता है या बुक में पढ़ाई कर रहा है, तब मेक श्योर कि वो उसका बुक और उसका जो हेड का जो पोस्चर है वो प्रॉपर रहे, स्ट्रेट बैठे, हेड रखे और प्रॉपर डिस्टेंस पे बुक रखे, बहुत नज़दीक भी नहीं रखे, बहुत दूर भी नहीं रखे। और जो लाइट उस पर आ रही है, नेचुरल लाइट या आपका जो घर में से लाइट है वो प्रॉपरली उस पर आ रहा है, तो ये that should be taken care.
Okay, एक चीज़ जो किसी को भी eye health को लेकर अवॉइड नहीं करना चाहिए।
Make sure you go for eye examination every as per protocol once a year and have the healthy food habits and healthy life. That will
Perfect. So sir, thank you so much, आपने इतना टाइम निकाल कर इतना सारा नॉलेज, इंफॉर्मेशन सबके साथ शेयर किया है। होप आप सबको भी बहुत बहुत मज़ा आया होगा। I got to learn so much and I wish कि आप ज़रूर नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसा लगा पूरा पॉडकास्ट और uh, क्या आप और भी ज़्यादा चीज़ें जानना चाहेंगे। I would love to know that. ज़रूर यूट्यूब पर अगर आप देख रहे हैं fit bharat mission को सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा सो that ऐसे पॉडकास्ट को आप मिस ना करें। और साथ में अगर स्पॉटिफाई, एप्पल पॉडकास्ट पर आप उसे सुन रहे हैं तो सबको ज़रूर बताइए Holistic Health with shivangi desai में डॉक्टर सीरीज़ ज़रूर सुने, ताकि हम prevention is better than cure जैसे हमेशा कहते हैं, कोई तकलीफ अगर हो चुकी है तो उसको हम रिकवर कर सकें और नहीं हुई है तो कभी ना हो। Thank you so much Utpal sir, आप आए हैं, इट वाज अमेजिंग, बहुत मजा आया।
Thank you so much for inviting me.
Me this opportunity. Thank you.
Thank you, thank you so much.